Friends, this is Amrita and today I am going to tell about sculpture. 11th class Fine Arts chapter 3 of unit 2 and its sculpture parts. And now we will discuss about sculpture Lion Capital. तो लोयन कैपिटल के बारे में हम देख लेते हैं इसके प्रेजेंटेशन पॉइंट, वैल्यू पॉइंट्स, जिसमें आपको प्रेजेंटेशन देनी है, जिसमें आपको देना है आर्टिस्ट, मीडियम, पीरियड, कर्टसी। तो ये आपके वैल्यू पॉइंट्स हैं, इनमें इनको ध्यान में रखना है कि वैल्यू पॉइंट्स अगर painting में दोगे तो आपको प्लस पॉइंट ही मिलेंगे। Artist unknown, medium stone, period third century AD, Ashoka period, courtesy Sarnath museum UP. अब इसका डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं। डिस्क्रिप्शन में आर्टिस्ट ने इसको किस तरह से बनाया है, क्या-क्या इसमें शो किया गया है और क्या-क्या वो दिखाना चाह रहा है इसमें, यही सब डिस्क्रिप्शन में है। तो let's start. This lion capital of Ashoka now adorning the Sarnath archaeological museum. ये जो लोयन कैपिटल है वो सारनाथ के आर्कियोलॉजिकल म्यूजियम में, म्यूजियम में रखा गया है। सारनाथ के आर्कियोलॉजिकल म्यूजियम में इसको रखा हुआ है लोयन कैपिटल, जो ये अशोक स्तंभ का क्राउनिंग पार्ट है, यानी कि जो ऊपर का हिस्सा है वो ऐसा माना जाता है कि भगवान बुद्ध ने इसी स्थान पर ज्ञान प्राप्ति की थी और अपना पहला उपदेश भी उन्होंने यहीं पे दिया था। धर्म चक्र परिवर्तन की स्थापना भी यहीं से मानी जाती है। और इस स्तंभ के क्राउनिंग, जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो अशोका स्तंभ है, जो अशोका पिलर है, ये उसका क्राउनिंग पार्ट है और इसमें फोर लोयंस इसमें दिखाए गए हैं। इस स्कल्पचर में जो दिखाए गए हैं वो फोर लोयंस हैं, जो हम किसी भी तरफ से, किसी भी साइड से अगर हम इन लोयंस को देखते हैं तो हमें दिखाई देगा कि इसमें केवल थ्री लोयंस ही हमें दिखाई देंगे। ये जो एक लोयन है वो पीछे की साइड थोड़ा छिपा हुआ हो जाता है और हमें दिखाई नहीं देता। इसका मतलब हमें केवल तीन लोयन ही दिखाई देते हैं। अब इन लोयन की मूर्तियों के नीचे धर्मचक्र परि धर्मचक्र है, जिसके धर्मचक्र जो एक व्हील दिखाया गया है, देखिए जो सेंटर में है मूर्तियों के नीचे जो एक व्हील दिखाया गया है उसके ट्वेंटी फोर स्पोक्स हैं और व्हील के एक साइड में हॉर्स है और जो अदर साइड में है वो एक ओक्स है। जो ओक्स है वो हम्प के साथ दिखाया गया है, जो उसका उभरा हुआ पीठ का हिस्सा है वो उसके हम्प के साथ दिखाया गया है। धर्म चक्र जो है वो न्याय का प्रतीक है, न्याय का सिंबल है।
और जो बॉडी पावर और ट्वेंटी फोर आवर्स जो काम करने के लिए हमें प्रेरित करता है, इस टाइप का वो सिंबल है। और वहीं पर जो है, जो हॉर्स को दिखाया गया, अब अब हॉर्स किसका सिंबल है? जो हॉर्स है वो पावर का सिंबल है। एंड जो ओक्स है अदर साइड में, उसको जो है अधिक, जो और ज़्यादा क्रॉप्स एंड फर्टिलिटी है, जो हमारी जो फसल है वो और अधिक उपजाऊ हो, इसका वो सिंबल है, जो लायन कैपिटल में दिखाया गया है। अब एक बार और इसको देख लेते हैं, इसके डिस्क्रिप्शन को एक बार डिटेल से। जो लोयन कैपिटल है वो जो अशोक स्तंभ का है, जो अपर पार्ट माना जाता है अशोक स्तंभ का। और इसमें सबसे ऊपर जो है कैपिटल फिगर होती है। कैपिटल फिगर कोई कुछ कोई भी हो सकती है, लोयन भी हो सकती है, बुल भी हो सकती है और हॉर्स भी। लेकिन इसमें हमें दिखाया गया है लोयन। अब लोयन के इसमें जो है जो स्कल्पचर, जो मूर्ति दिखाई गई है लोयन की, जो फोर इसमें मूर्तियाँ दिखाई गई हैं, लेकिन जो हम देखते हैं हमें केवल तीन ही दिखाई देती हैं, एक वो पीछे की साइड छिपी रहती है। अब कैपिटल फिगर के नीचे जो है, यहाँ पे जो एबकस है कैपिटल फिगर के नीचे, उसमें मेन सेंटर में दिखाया गया है व्हील, जिसको धर्म चक्र भी बोलते हैं। और इसमें ट्वेंटी फोर जो है स्पोक्स हैं, जो हमें ट्वेंटी फोर आवर्स काम करने के लिए जो है मतलब बताते हैं कि ट्वेंटी फोर आवर्स हमें काम करते रहना चाहिए। और इसके एक साइड में बुल है जो है, और एक साइड में इसके हॉर्स हैं। जो बुल है वो हमके साथ दिखाया गया है इसमें, और हॉर्स जो है वो दिखाया गया है पावर का सिंबल है, और जो बुल है उसको क्रॉप्स एंड फर्टिलिटी का सिंबल इसमें शो किया गया है। और जो सबसे नीचे है उनके नीचे एक जो है इन्वर्टेड लोटस दिखाया गया है, जो उल्टा जो है शेप में कमल है। ये ही टोटल इसका डिस्क्रिप्शन कंप्लीट होता है लोयन कैपिटल का। ओके।